Hello everyone, welcome back to my channel. इस वीडियो में बात करेंगे लूसेंट की आपकी जो जीके जीएस की बुक है उसके सेकंड चैप्टर की, जो कि है हमारी वैदिक संस्कृति या फिर वैदिक सभ्यता बोल सकते हो आप इसको। वैदिक पीरियड जितने भी क्वेश्चन बनते हैं वहाँ से वो हम सब डिस्कस करेंगे। हंड्रेड प्लस क्वेश्चन है। इससे पहले एक वीडियो है आपका मिल चुका है इसी का, आ, वो है हमारा हड़प्पा सिविलाइजेशन, जिसे हम सिंधु सभ्यता भी बोलते हैं। उसमें हमने सेवेंटी फाइव क्वेश्चन किए थे और आंसर की भी मैंने प्रोवाइड करा दी थी आपको। ये सेकंड चैप्टर है, चैप्टर वाइज हम लूसेंट को कंप्लीट करेंगे। जितने भी क्वेश्चन बनते हैं चैप्टर के अकॉर्डिंग और जितने एग्जाम में आए हुए हैं MCQ के थ्रू हम उसको डिस्कस करेंगे। अगर आपने पहले एनसीईआरटी पढ़ी है कभी या फिर अभी एक बार उसको पढ़ लो ऊपर ऊपर से, वहाँ से जितने क्वेश्चन बनते हैं आपके यहाँ पे रिवीजन हो जाएगी बहुत अच्छे से। सो स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, पूर्व वैदिक या ऋग्वैदिक काल किसे माना जाता है? तो ये क्वेश्चन आते हैं और मैं ये नहीं कहूँगी कि भर भर के आते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। ये कभी कभार पूछ लिए जाते हैं क्योंकि जो चीज़ थोड़ा सा फेमस होती है उस चैप्टर से रिलेटेड, मत फेमस तो क्या, जो क्वेश्चन इंपॉर्टेंट बनते हैं वो वाले। वैदिक, पूर्व वैदिक कह लो या फिर आप ऋग्वैदिक संस्कृति कह लो, क्योंकि सारे वेद इसमें नहीं लिखे गए थे। ऋग्वेद हमारा सबसे पुराना वेद है और इसमें ऋग्वेद का जिक्र किया जाएगा। तो ये माना जाता है काल 1500 से 1000 ईस्वी पूर्व। सेकंड है उत्तर वैदिक। देखो, एक तो आपका प्री वैदिक है, ठीक है, एक है आपका पोस्ट वैदिक। तो ये अलग अलग क्वेश्चन बनते हैं इनसे। पूर्व वैदिक पूछे तो 1500 से 1000 ईस्वी और अगर उत्तर वैदिक पूछे तो 1000 ईस्वी से 600 ईस्वी पूर्व, ये आपको याद रखना है। थर्ड क्वेश्चन है, आर्य शब्द का शाब्दिक अर्थ क्या है? आर्य शब्द आपने पढ़ा होगा कि आर्य लोग आए थे और उसका शाब्दिक अर्थ क्या है? वीर या योद्धा, श्रेष्ठ या कुलीन, यज्ञकर्ता या पुरोहित या फिर विद्वान। मैं आपको बता दूं कि आर्य जो लोग हैं वो अपने आप को श्रेष्ठ समझते थे और वो कहते थे कि भाई हम ही सबसे श्रेष्ठ हैं, हमें सारे अधिकार मिलने चाहिए। जो मतलब वो अपने से नीचे वाले लोगों को नीची जाति का मानते थे। अब मतलब यहाँ पे कर्म के आधार पर विभाजन हो गया था, श्रम शार्मिक आधार पर कह सकते हैं या कर्म के अनुसार, जो हमारा पूर्व Vedic Kal है उसमें। तो आर्य शब्द का अर्थ है श्रेष्ठ होना, कुलीन होना, सुपीरियर होना। प्रारंभिक आर्यों के बारे में बारे में निम्न में से कौन सा कथन सही नहीं है? संस्कृत तो बोलने वाले होंगे ही ऑब्वियसली, घुड़सवारी भी करते थे, झुंडों में भी भारत आए थे, लेकिन वो नगरों में निवास नहीं करते थे। नगरीय सभ्यता थी हमारी हड़प्पा सिविलाइजेशन, यहाँ पे नगर नहीं थे, आर्य लोग नगरों में विश्वास निवास नहीं करते थे। ओके, नेक्स्ट है हमारा, इनमें से किस फसल का ज्ञान Vedic Kal के लोगों को नहीं था? तो ये तो बहुत पुरानी, ये तो बहुत बाद में आएगी, पुरानी नहीं कह रही, बहुत बाद में। और पोर्टुगीज का हम कह सकते हैं, पुर्तगाल जो लोग हैं वो यहाँ पे तंबाकू लेके आए थे। तो फसल जौ, गेहूं और चावल। और हड़प्पा सिविलाइजेशन में हमने क्या पढ़ा था कि कपास का व्यापार होता था और वो लोग व्यापारी थे, ठीक है, कपास उनकी प्रमुख उत्पादन की फसल थी। और ज्ञान यहाँ पे Vedic Kal में पूछे तो जौ, गेहूं और चावल।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, उत्तर Vedic Kal के वेद विरोधी और ब्राह्मण विरोधी धार्मिक अध्यापकों को किस नाम से जाना जाता था? तो आपको पता है वेद पढ़ते थे जो ऋषि ब्राह्मण होते थे और वेद पढ़ाए जाते थे उन लोगों को जो कि श्रेष्ठ जाति के थे, ठीक है। तो यहाँ पर उनको क्या बोला जाता था? यजमान, श्रमण, अर्थवन या फिर श्रेष्ठ। तो इनको श्रमण बोला जाता था, यजमान मत बोल देना, बी ऑप्शन यहाँ पे सही रहेगा। वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग क्या है या वैदिक गणित का महत्वपूर्ण अंग है? तो आपको पता है, देखो भाई वैसे हम कहते हैं कि आर्यभट्ट ने जीरो की शुरुआत की, लेकिन वेदों में भी तो ये चीज़ थी। देखो यहाँ पे गणित था यहाँ पे, तो इसका महत्वपूर्ण अंग क्या है? तो इसका महत्वपूर्ण अंग है हमारा शुल्ब सूत्र। शुल्ब सूत्र जो कि गणित का महत्वपूर्ण अंग है, ये हमारा Vedic Kal का है। नेक्स्ट है, किस वेद में प्राचीन वैदिक युग की संस्कृति के बारे में सूचना दी है? मैंने अभी भी आपको बताया कि इन वेदों की बाद में रचना होगी उत्तर Vedic Kal में। अभी हमें प्राचीन वैदिक युग की पूछा है तो ऋग्वेद जो है वो सबसे पुराना वेद है, आपको सब बहुत अच्छे से पता भी होगा। निम्न में से उत्तर Vedic Kal में लिखे गए ग्रंथों का सही क्रम। देखो अब इन्होंने उत्तर Vedic Kal पूछ लिया, अब इन्होंने पूर्व Vedic Kal नहीं पूछा है, ये उत्तर वैदिक है, पोस्ट Vedic Era जो है वो पूछा है। तो सबसे पहले भाई वेद, फिर ब्राह्मण, फिर आरण्यक और फिर उपनिषद, ऐसे ही आएगा ये ऑर्डर, वेद, ब्राह्मण, आरण्यक और फिर उपनिषद, ऑप्शन नंबर ए। वेदों की कितनी संख्या है सभी को पता होगा, ऋग्वेद है, सामवेद है, अर्थवेद है, यजुर्वेद है, तो चार है, option number C. Eleventh number question है, कौन से तीन वेद संयुक्त रूप से त्रि या वेदत्री कहलाते हैं? संयुक्त रूप से मतलब जब इनको इकट्ठा करोगे तो, तो ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद, इनको वेदत्री कहते हैं, अर्थवेद इसमें नहीं है। नेक्स्ट है, भारत के राज्य चिन्ह में प्रयुक्त होने वाले जो सत्यमेव जयते हैं वो किस उपनिषद से लिए गए हैं? तो ये क्वेश्चन बहुत बार आया भी है और ये मुंडक जो हमारा उपनिषद है, ऑप्शन नंबर ए बिल्कुल, बिल्कुल सही रहेगा। ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? हड़प्पा सिविलाइजेशन में क्या था कि वो व्यापारी थे, वो कपास का उत्पादन करते थे, बेचते थे मंडी में जाके। और ऋग्वैदिक आर्यों का मुख्य व्यवसाय क्या था? तो ये लोग यहाँ पे पशुपालन करते थे, option number B. Next question है, भारतीय संगीत का आदि ग्रंथ क्या कहा जाता है? ऋग्वेद, उपनिषद, यजुर्वेद या फिर सामवेद। कहीं पे भी संगीत की बात आ जाए तो आप सभी को पता है कि सामवेद ही क्या होता है, संगीत से जुड़ा हुआ वेद है, तो इसको आदि ग्रंथ बोला जाता है सामवेद का। प्रथम विधि निर्माता, ये क्वेश्चन आया है, बहुत बार आया है, यहाँ पे जैसे ये दिया है, लेकिन इनसे भी अलग बहुत सारे एग्जाम्स में पूछा गया है। प्रथम विधि निर्माता कौन है? तो देखो चाणक्य तो बहुत बाद में आएंगे, मौर्यन एम्पायर जब आएगा हमारा, और चंद्रगुप्त भी सेल्यूकस निकेटर आपको पता ही है, चंद्रगुप्त ने, सेल्यूकस निकेटर ने अपनी बेटी की शादी चंद्रगुप्त से करा दी थी। तो यहाँ पर जो प्रथम विधि निर्माता है वो हमारे मनु मनु बोले जाते हैं। कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ क्या है? अब कृष्ण भक्ति की बात आई है तो देखो महाभारत तो पांडवों से रिलेटेड थी, ठीक है। गीत गोविंद एक अलग तरह का है। श्रीमद् भगवद गीता जो है वो कृष्ण भक्ति का प्रथम और प्रधान ग्रंथ है, जिसे हम गीता भी बोलते हैं, ऑप्शन नंबर बी। ऋग्वेद में संपत्ति का प्रमुख रूप क्या है? अब यहाँ पे अगर संपत्ति के बारे में बात करें तो यहाँ पर जो पूरा रूप है वो गोधन है, मतलब जो गाय वगैरह है उसके लिए। भूमि नहीं है भैया यहाँ पे, यहाँ पे सिर्फ गोधन आएगा, जो गाय है उसको माना गया है संपत्ति का प्रमुख रूप। ऋग्वेद के किस मंडल में शूद्र का उल्लेख पहली बार मिला है? आप सभी को पता होगा कि ब्राह्मण है, शूद्र हैं, वैश्य हैं, क्षत्रिय हैं, ये हो गए थे हमारे जाति के विभाजन के रूप में। अब अभी उत्तर Vedic Kal में हम पढ़ेंगे कि जात के आधार पर विभाजन हुआ था इनका। और इस शूद्र का उल्लेख क्या माना गया है? दसवें रूप में। इनका क्या था काम? ये सेवा करेंगे, ठीक है। और इनको अधिकार नहीं थे, महिलाओं को भी नहीं थे, शूद्र लोगों को भी नहीं थे। नेक्स्ट है पुराणों की संख्या कितनी है? तो पुराण हमारे अठारह हैं, ऑप्शन नंबर ए। वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण इनमें से किसकी उपासना था? वैदिक धर्म का मुख्य लक्षण किस चीज की उपासना करते थे भाई? पशुपति। देखो हमने पढ़ा था कि आदि शिव की पूजा करते थे, पशुपति को पूजना प्रारंभ कर दिया था हड़प्पा संस्कृति में। अब यहाँ पर वो वो लोग देवी और देवता दोनों की पूजा करते थे, ठीक है। और यहाँ पर अगर पूछे तो ये प्रकृति जो है उसकी उपासना करते थे, नेचर को सुपीरियर मानते थे। किस देवता के लिए ऋग्वेद में पुरंदर शब्द का प्रयोग हुआ है? तो पुरंदर बोला गया है भैया इंद्र के लिए, ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। सुल्ब सूत्र अभी हम पढ़ के आए हैं, गणित से रिलेटेड है, गणित का अंग है और इसमें किसके संबंधित बुक है? तो ऑब्वियसली गणित से संबंधित होगी, तो गणित मत लगाना। गणित में भी एक जो हमारी ज्योमेट्री होती है, ज्यामिति जिसे बोलते हैं, सुल्ब सूत्र उसी से संबंधित है, पुस्तक है ये। अस्तोमा सद्गमय तमसोमा ज्योतिर्गमय मृत्योमा अमृतम गम्य, ये कहाँ से लिया गया है? तो ये उपनिषद है हमारा, ऑप्शन नंबर ए। आर्य भारत में बाहर से आए और सर्वप्रथम बसे थे आके कहाँ पे? तो ऑब्वियसली वो पंजाब में बसे थे, ठीक है, ध्यान रखिएगा इस क्वेश्चन को। आर्य बाहर से आए थे और वो अपने आप को श्रेष्ठ और कुलीन वंशज मानते थे और ये पंजाब में आकर सबसे पहले ये बसे थे सतलुज नदी के किनारे, मतलब सतलुज बाद में फेमस हुई थी, सिंधु नदी भी थी तब की बात है ये। तो यहाँ पर पंजाब में आकर सबसे पहले ये बसे थे। फिर हमें सूची एक को सूची दो से मिलाना है कि ऋग्वेद में क्या हुआ, यजुर्वेद, सामवेद और अर्थवेद में क्या हुआ। तो ये जो ऑर्डर है ये बिल्कुल सही है आपका। ऋग्वेद में होता यज्ञकर्ता को पूछा है कि क्या बोला गया है। अगर ऋग्वेद में यज्ञ करता है तो उसको होता या होत्र बोलते थे, यजुर्वेद में अर्धव्यू बोलते थे, सामवेद में उद्गाता या उद्गात्र बोलते थे और अर्थवेद में उनको ब्राह्मण बोलते हैं। यज्ञकर्ता, यज्ञ करने वालों के नाम है ये।
नेक्स्ट है, वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा जाता है? वेदों को अपौरुषेय क्यों कहा जाता है? क्योंकि इनकी रचना पुरुष ने नहीं, देवताओं के द्वारा की गई है। ठीक है, ऑप्शन नंबर ए। वैश्विक दर्शन के प्रतिपादक कौन है? वैश्विक दर्शन के जो प्रतिपादक हैं वो है हमारे उलूक कणद। ये क्वेश्चन आते हैं, यकीन मानिएगा। जो हमारा जैसे पतंजलि, पतंजलि है, एक आपने योग दर्शन भी सुना होगा, मीमांसा भी सुना होगा, तो वैश्विक दर्शन के हैं हमारे उलूक कणद। मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन के प्रतिपादक, ये क्वेश्चन तो आया भी है और आपको पता भी होगा, मीमांसा या पूर्व मीमांसा दर्शन, इसके प्रतिपादक है हमारे जैमिनी। वेदांत या उत्तर मीमांसा, देखो पूर्व मीमांसा पूछे तो जैमिनी, और अगर उत्तर मीमांसा या इसी का नाम लेके वेदांत पूछ लें तो आएगा आपका बादरायण। तो option number B will be correct here. Rigveda का कौन सा मंडल सोम को समर्पित है? तो नौवां जो मंडल है वो हमारा किसको समर्पित है? सोम को। प्रसिद्ध दस राज युद्ध, ये दस राज युद्ध आता है, अगर आपने नहीं पढ़ा है तो एक बार गूगल करके सर्च कर लीजिएगा। कबीलों के बीच हुआ, युद्ध हुआ था, कबीले का राजा था और एक तरफ दस राजा थे वहाँ पे, मतलब एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस करके दस राजाओं के बीच युद्ध हुआ था। और यहाँ पर जो ये युद्ध हुआ था ये किस नदी के किनारे पर हुआ था, नदी के तट पर हुआ था? तो पुरुषणी जो नदी है उसके उस पर हुआ था। देखो ये तो बहुत बाद में आता है इनका जिक्र हिस्ट्री में, पुरुषणी जो नदी है उनके किनारे दशराज युद्ध हुआ था। धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर क्या है? धर्मशास्त्रों में भू राजस्व की दर, जो हमारा टैक्स होता था, आ, मतलब भूमि कर जो होता था, तो धर्मशास्त्रों में कितनी बताई गई है? एक बटा छः भाग। आठ सौ ईसा पूर्व से छः सौ ईसा पूर्व का काल किस युग से जुड़ा है? अभी हम देखो पढ़ के आए थे कि भाई ऋग्वैदिक काल, उत्तर ऋग्वैदिक, सॉरी ऋग्वैदिक काल और उत्तर Vedic Kal, तो यहाँ पर पूछ लिया है, ये आपको ईयर दे दिया है और काल पूछा है, तो ये हमारा ब्राह्मण युग है। नेक्स्ट चलते हैं थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन, किस काल में अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई है? अछूत मतलब आप समझ सकते हो ना कि वो अछूत मानते थे, उनको छुआ नहीं जाता था, मतलब उनको बराबर के अधिकार नहीं थे, निम्न जाति के लोग माना जाता था उनको। तो धर्मशास्त्र के काल में इनको अछूत की अवधारणा स्पष्ट रूप से उदित हुई है। एशिया माइनर स्थित बोगा जकोई का महत्व किस लिए है? एशिया माइनर स्थित बोगा जकोई जो है, यहाँ से अभिलेख मिले हैं हमें और चार वैदिक देवता मिले हैं, इंद्र, वरुण, मित्र और नातस्य। तो इसीलिए इसका महत्व है कि यहाँ से चार देवता मिले हैं। गायत्री मंत्र देवी संवृत को संबोधित किस पुस्तक में लिखा है? गायत्री मंत्र का सभी को पता है, हमारे ऋग्वेद में मिला है और सबसे पुराना वेद भी इसी को माना जाता है। नेक्स्ट आ गया है हमारा न्याय दर्शन को प्रचारित किया गया था। न्याय दर्शन को किसके द्वारा प्रचारित किया गया था? तो ये गौतम जो है उनके द्वारा किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट है, प्राचीन भारत में निष्क से जाने जाते थे। निष्क क्या बोला जाता था? तो जितने भी हमारे गोल्ड के ऑर्नामेंट्स थे, जो हमारे स्वर्ण के आभूषण थे, उनको निष्क माना जाता था। योग दर्शन के प्रतिपादक पतंजलि है, न्याय दर्शन के हैं हमारे गौतम। उपनिषद पुस्तकें किस पर आधारित हैं? तो उपनिषद जो पुस्तकें हैं वो दर्शन पर आधारित हैं, दर्शन शास्त्र पर आधारित हैं। फिर यहाँ पे देखो, ये क्वेश्चन आपको चार तरीके से याद हो जाएगा। ऋग्वेद में क्या है हमारे? ऋग्वेद में हमारी प्रार्थनाएं हैं और स्त्रोत हैं। यजुर्वेद में क्या है हमारे? यजुर्वेद में हमारे कर्मकांड हैं, ठीक है, स्त्रोत और कर्मकांड। ऋग्वेद में प्रार्थनाएं हैं, ये याद रखिएगा। सामवेद हमारा संगीत में से जुड़ा है और अर्थवेद में तंत्र मंत्र हैं और वशीकरण, जादू टोना वगैरह वो अर्थवेद में माने गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, आरंभिक वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी है? जो हमारा प्री जो वैदिक सिविलाइजेशन या प्री वैदिक जो पीरियड था उसमें सबसे ज़्यादा जिक्र किस नदी का हुआ है? तो ये हुआ है हमारा सिंधु नदी का। बाद में सतलुज नदी फेमस हो जाती है यहाँ पे, आ, नहीं सतलुज मैं गलत कह रही हूँ, सरस्वती, सरस्वती, सतलुज नहीं सॉरी, सरस्वती पुरानी नदी मानी जाती है। और आपको पता भी है हरियाणा में ये कह रहे हैं कि ये नीचे से बह रही है, अभी प्रमाण नहीं मिले हैं जिसमें ऑब्जर्वेशन वो सॉरी जो आपकी इंस्पेक्शन है वो जारी है, लेकिन अभी प्रमाण नहीं मिले हैं इस चीज़ के। और ये जो सबसे ज़्यादा वर्णन हुआ है तो वो सिंधु नदी का हुआ है। उपनिषद काल के राजा अश्वपति किसके शासक थे? काशी के, केकय के, पांचाल के या विदेह के? जो जो अश्वपति थे वो केकय के शासक थे। शासक मतलब राजा, शासन करने वाला। अध्यात्म ज्ञान के विषय में नचिकेता और यम का संवाद किस उपनिषद में प्राप्त होता है? अध्यात्म अगर ज्ञान लेना है तो इसका संवाद मिलता है आपको कठोपनिषद में। ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे करेक्ट रहेगा। वैदिक नदी कुबा या काबुल का स्थान, तो हमें पता है कि अफगानिस्तान में है काबुल, और यहाँ पर 45 नंबर क्वेश्चन का answer A option will be correct. Kapil Muni द्वारा प्रतिपादित दार्शनिक प्रणाली क्या है? तो देखो न्याय दर्शन अभी हम पढ़ के आए हैं, उत्तर मीमांसा पढ़े, पूर्व मीमांसा पढ़ी है, तो बचा क्या? कपिल मुनि के द्वारा हमारा सांख्य दर्शन है, याद रखिएगा। भारत के किस स्थल की खुदाई से लोहा धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिलते हैं? हड़प्पा सिविलाइजेशन में उन लोगों को तांबा, कांसा, सीसा, टीन, सोना, चांदी, इन सब धातुओं का ज्ञान था, लेकिन यहाँ पर लोह धातु के प्रचलन के प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं अतरंजी खेड़ा में, ठीक है। अभी तक हड़प्पा सिविलाइजेशन में लोह धातु से परिचित नहीं थे वो लोग, तो अतरंजी जो खेड़ा है यहाँ से हमें लोह धातु के बारे में पता चला है, प्राचीनतम प्रमाण मिले हैं यहाँ पे। नेक्स्ट है, निम्न में से किसका संकलन ऋग्वेद पर आधारित है? तो ऋग्वेद पे आधारित मान सकते हैं हम सामवेद के संकलन को, क्योंकि इसमें संगीत के बारे में बोला गया है। ऋग्वेद में हमारे स्त्रोत और प्रार्थनाएं हैं, और हमारे यजुर्वेद में स्त्रोत और कर्मकांड है, और अथर्ववेद में हमारा जादू टोना वशीकरण है। निम्न में कौन प्रस्थान त्रि में शामिल नहीं है? प्रस्थान त्रि में कौन कौन सा शामिल नहीं है? भागवत, भगवत गीता, ब्रह्मसूत्र या उपनिषद। तो भागवत जो है ये प्रस्थान त्रि में शामिल नहीं है, option number A. Fifty number question है, कर्म का सिद्धांत किससे संबंधित है? न्याय से, मीमांसा से, वेदांत से या वैश्विक से? तो कर्म का जो सिद्धांत है वो है हमारा मीमांसा से संबंधित, option number B. Next question है, ये आपको मिलान करना है। तो देखो अर्थवेद में आपके यहाँ क्या आएंगी? औषधियाँ आएंगी, जादू टोना भी आएगा, तंत्र मंत्र भी आएगा, वशीकरण भी आएगा। फिर आता है हमारा ऋग्वेद। ऋग्वेद में हमारे स्रोत हैं, ईश्वर की महिमा है और प्रार्थनाएं हैं। फिर आता है हमारा यजुर्वेद, और यजुर्वेद की अगर हम बात करें तो इसमें बलिदान की विधि है, ठीक है, और सामवेद हमारा संगीत से रिलेटेड है, तो याद रखिएगा। चरक संहिता नामक पुस्तक किस विषय से संबंधित है? ये क्वेश्चन बहुत बार आया भी है, रिपीटेड एग्जाम्स में आता रहता है। तो चरक जो संहिता पुस्तक है वो हमारी चिकित्सा से संबंधित है, मेडिकल से संबंधित है। यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है। यज्ञ किस काल में किए जाते थे? ऋग्वेद तो हमारा प्रार्थनाओं से है, सामवेद हमारा संगीत से है, तो यजुर्वेद जो है यहाँ से हमें यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है। 54 नंबर क्वेश्चन है, वैदिक युगीन जो सभा होती थी वो कैसे होती थी? गांव के जो व्यापारी लोग थे या व्यावसायिक लोग थे उनकी थी, राजदरबार राजदरबार के लोगों की थी, राज्य के समस्त लोगों की थी, या मंत्री परिषद थी? तो आपको पता है एक शासक अपना मंत्री परिषद रखता था वहाँ पे, और जैसे अभी हमारा मंत्री परिषद है हमारे संविधान में, ऐसे ही वैदिक युगीन जो सभा थी वो मंत्री परिषद से थी। वैदिक युग में प्रचलित लोकप्रिय शासन प्रणाली क्या थी? निरंकुश था, प्रजातंत्र था, गणतंत्र था या वंशानुगत राजतंत्र था? Vedic Kal की बात कर रहे हैं तो अभी है हमारा गणतंत्र। जब उत्तर वैदिक पूछेगा तब अलग आंसर होगा। सबसे प्राचीन वेद कौन सा है? ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो ऋग्वेद जो है वो सबसे प्राचीन युगीन माना जाता है और अपौरुषेय काल कहा है क्योंकि देवताओं ने इसकी रचना की है। निम्न में से कौन भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा है? भारतीय दर्शन की आरंभिक विचारधारा हमारी सांख्य को माना जाता है। नेक्स्ट है, सांख्य, योग, न्याय, वैशेषिक, मीमांसा एवं वेदांत, इन छह भिन्न भारतीय दर्शनों की स्पष्ट रूप से अभिव्यक्ति कब हुई? तो वैदिक युग में हो गई थी। गुप्त डायनेस्टी, कुषाण, मौर्य एम्पायर ये बाद में आएंगे, Vedic Kal में इसका वर्णन हो गया था। निम्न में से वह दस्तकारी कौन सी है जो आर्यों द्वारा व्यवहार में नहीं लाई गई? अभी हम पढ़ा है हमने कि ये लोग लोहे से परिचित नहीं थे अभी तक, ठीक है। तो आर्यों के द्वारा लोहे को यूज़ नहीं किया गया, लोहारगिरी नहीं थी। बाकी मृदभांड थे यहाँ पे, आभूषण भी थे, बड़ईगिरी भी थी, और लेकिन लोहारगिरी नहीं थी, लोहे के उससे धातु से परिचित नहीं थे। नेक्स्ट है आपका, यहाँ पे भी मिलान करना है हमें, और ये जो आपको दिया हुआ है संबंधित वेद, देखो आयुर्वेद से संबंधित है हमारा ऋग्वेद, धनुर्वेद से संबंधित है हमारा यजुर्वेद, और इसमें औषधि वगैरह का है। गंधर्व वेद आपका सामवेद में आता है, शिल्प वेद और अर्थशास्त्र हमारा अर्थवेद में आता है। तो ये बिल्कुल सही है, ऐसे ही ये मैच हो जाएंगे। इकसठवां नंबर क्वेश्चन है, ऋग्वेद के किन छह मंडलों को वंश मंडल या गोत्र मंडल बोला गया है? तो ऋग्वेद के दूसरे और सातवें मंडल तक जिक्र किया गया है वंश मंडल या गोत्र मंडल का। 62 किस वेद में जादुई माया और वशीकरण है? तो अर्थवेद में है। 63 आर्य शब्द किसको इंगित करता है? तो आर्य शब्द अपने आप को श्रेष्ठ या कुलीन वंश का माना जाता है। ऋग्वेद में कुल कितने मंडल हैं? ये आपको पता है 10 मंडल है। गायत्री मंत्र का जिक्र भी इसी मंडल में हुआ है। आर्य भारत में कहाँ से आए थे? तो ये आए थे हमारे मध्य एशिया से, सेंट्रल एशियन पार्ट जो बोलते हैं, ये वहाँ से आए थे। और सबसे पहले कहाँ पर आके बसे थे? पंजाब में और सतलुज नदी पर, ओहो सिंधु नदी का जिक्र हुआ है, सॉरी, तो मध्य एशिया से आए थे। कौन सा वेद अंशतः गद्य रूप में भी रचित है? गद्य पद्य आपने हिंदी में पढ़े होंगे, तो गद्य रूप में परिचित है। आ, ये हमारा है यजुर्वेद, यज्ञों से रिलेटेड है ये हमारा। सभा और समिति प्रजी प्रजापति की दो पुत्री थी, ये किस काल में पता लगता है? ये लगता है हमें अर्थवेद में। तो सभा और समिति किसकी पुत्रियां थी? प्रजापति की। 68 ऋग्वैदिक युग की प्राचीनतम संस्था कौन सी है? सभा, समिति, विदथ या परिषद। तो अभी हम पढ़ के आए हैं सभा और समिति के बारे में, तो ये आएगा विदथ, ठीक है, ये ऋग्वैदिक काल की प्राचीनतम संस्था थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है 69, ब्राह्मण ग्रंथों में सबसे प्राचीन कौन है? ब्राह्मण जो अलग अलग ग्रंथ हैं उसमें सबसे प्राचीन ग्रंथ माना जाता है, ये माना जाता है हमारा शतपथ ब्राह्मण को, बी ऑप्शन। गोत्र व्यवस्था प्रचलन में कब आई? देखो अब उत्तर Vedic Kal में होगा जो कुछ भी होगा, ठीक है, जाति के आधार पर विभाजन होगा, यहाँ पर निम्न जाति के लोगों को नहीं रखा जाएगा, उच्च जाति के लोगों को ही शिक्षा का अधिकार होगा। गोत्र व्यवस्था आ गई थी उत्तर Vedic Kal में। ये क्वेश्चन आप हल्के में मत लेना बिल्कुल भी, ये क्वेश्चन पूछे जाते हैं। और यहाँ पर देखो ये दो क्वेश्चन जो हैं यहाँ से आपको काफ़ी कुछ सीखने को मिलेगा। अनुलोम विवाह क्या होता है कि जब एक उच्च वर्ण का या उच्च जाति का पुरुष अगर एक निम्न वर्ण की जाति लड़की से विवाह करता है, नारी से विवाह करता है, तो उसे अनुलोम विवाह बोलते हैं। जैसे अगर मान लो कि भाई कोई हाई कास्ट का है और उसने लो कास्ट की लड़की से शादी की है, नारी से शादी की है, तो ये अनुलोम विवाह होगा। प्रतिलोम इसके उल्टा हो जाएगा कि जब हाई क्लास की जो लड़की होगी या उच्च वर्ण की जो नारी होगी वो अपने से कम या निम्न वर्ण के पुरुष के साथ जब विवाह करेगी तो उसको प्रतिलोम बोला जाएगा। वैदिक युग में यव किसको बोला जाता है? तो ये तो आपको पता होगा, जौ को बोला जाता है। व्रीहि शब्द किसके लिए आया? चावल, गेहूं, जौ, कपास। तो ये आया है व्रीहि शब्द चावल के लिए, ऑप्शन ए। अर्थव का अर्थ होता है, अर्थव का यह अर्थ होता है भाई पवित्र जादू। यज्ञ किसके हैं? यजुर्वेद के बारे में स्तुति की जाती है ऋग्वेद में, तो अर्थव का अर्थ क्या है? जादू। नेक्स्ट यहाँ पे देखो 76 नंबर पे शिक्षा, शिक्षा है ध्वनि शास्त्र से रिलेटेड। कल्प सूत्र है हमारे कर्म कांड से, निरुक्त है हमारे शब्द व्युत्पत्ति शास्त्र या भाषा शास्त्र, और छंद है हमारे छंद शास्त्र। तो आप यहाँ से थोड़ा सा इसको ट्रिक से भी याद कर सकते हो। देखो क से कल्प है, कैसे कर्मकांड है, छह से छंद है, छह से छंद शास्त्र है, और शिक्षा है हमारी ध्वनि शास्त्र। इसे भाषा शास्त्र में मत लेके आ जाना, ठीक है। निरुक्त हमारी शब्द व्युत्पत्ति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है 77, प्राचीनतम व्याकरण अष्टाध्यायी के रचनाकार, ये तो सभी को पता होगा, पाणिनि जी हैं अष्टाध्यायी के रचनाकार। निम्न में से कौन सी स्मृति सबसे प्राचीनतम है? तो मनु स्मृति को सबसे प्राचीनतम माना जाता है। 79 है, आदि काव्य की संज्ञा किसे दी जाती है? आदि काव्य बोला जाता है हमारी रामायण को, ठीक है। महाभारत हमारे विश्व का सबसे बड़ा एपिक है, इंग्लिश लिटरेचर में ये बोला गया है और है भी। आदि काव्य हमारी रामायण है। प्राचीनतम पुराण कौन सा है? तो प्राचीनतम पुराण है हमारा यहाँ पर कौन सा? मत्स्य पुराण। ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी, देखो मैंने बोला था ना सरस्वती नदी का जिक्र होगा, सबसे पवित्र नदी माना गया है सरस्वती को। पुरुषणी दशराज का युद्ध हुआ था यहाँ पे, और जो आर्य लोग सबसे पहले आके मध्य एशिया से पंजाब में आके बसे थे सिंधु नदी के किनारे। वैदिक समाज की आधारभूत इकाई थी, वैदिक समाज की आधारभूत इकाई क्या थी? कुल थी, ग्राम थी, विश थी, जन थी, तो कुल है यहाँ पे। ऋग्वैदिक काल के उस सबसे प्रधान देवता की पहचान करें जिसकी स्तुति में 250 सूक्तों की रचना हुई है। तो इंद्र के बारे में बोला गया है भैया यहाँ पे, ठीक है, इंद्र के बारे में 250 सूक्त लिखे गए हैं, 250। किस वेद में सभा को नरिष्ट अर्थात सामूहिक वाद विवाद या अनुलंघनीय कहा गया है? तो ये कहा गया है नरिष्ट मतलब अ अनु अनु उल्लंघनीय, उल्लंघन नहीं हो सकता, तो अर्थवेद में। किस रचना में नारी को सुरा और पांसा के साथ तीन प्रमुख बुराइयों में शामिल किया गया? ये मैत्रायणी संहिता में नारी को पांसा बोला गया और सुरा बोला गया। उत्तर Vedic Kal में किस देवता की पूजा होती थी? तो यहाँ पर प्रजापति की दो बेटियां थी, सभा और समिति।
नेक्स्ट हमें मिलान करना है और ये बिल्कुल करेक्ट है। देखो राजसूय युग हुआ था, राजा के सिंहासन से संबंधित यज्ञ होता था। अश्वमेध यज्ञ होता था, देखो घोड़ा छोड़ दिया जाता था, अगर राजा उसको वश में कर लेता था, जीत लेता था तो उसका राज्य हो जाता था। राजनीतिक शक्ति बढ़ाने हेतु किया जाने वाला यज्ञ था ये। वाजपेयी जो यज्ञ था वो था आपका शौर्य प्रदर्शन और प्रजा के मनोरंजनार्थ किया जाने वाला, मतलब मनोरंजन टाइप था, शौर्य दर्शन, शौर्य प्रदर्शन की कौन ज़्यादा बलशाली है। और अग्निष्टोम युग होता था, देवताओं को प्रसन्न करने के लिए अग्नि को पशु की एक बलि दी जाती थी। और सोमरस आपको पता है सोमरस क्या होता है, और सोमरस होती है शराब, तो इसका पान किया जाने वाला यज्ञ होता था। तो ये ऑप्शन बिल्कुल करेक्ट है आपस में। 88 नंबर क्वेश्चन पे चलते हैं। पुरुषणी का आधुनिक नाम अभी क्या बोला जाता है? पुरुषणी के किनारे कौन सा युद्ध हुआ? दशराज का युद्ध हुआ, कबीले कबीले के राजा और दस राजाओं के बीच। तो पुरुषणी बोला जाता है रावी नदी को, और ये हमारा हड़प्पा संस्कृति जो है वो रावी नदी के तट पे मिली है। शदुत्री बोला जाता है सतलज नदी को, अश्कनी बोला जाता है चिनाब नदी को, और विपाशा बोला जाता है व्यास नदी को। बिल्कुल करेक्ट है ये मैच, तो ऐसे याद रखिएगा। संस्कारों की कुल संख्या है ये कितनी है? अट्ठारह है। पुराणों की हमने पढ़ी है, सॉरी संस्कारों की सोलह है, सॉरी संस्कारों की सोलह है और पुराणों की अट्ठारह है। और ये वेदों की हमारी कितनी है? चार है। नेक्स्ट आ जाइए, अभी अनुलोम प्रतिलोम पढ़ के आए थे। अनुलोम विवाह उच्च जाति का वर्ण निम्न जाति की नारी, प्रतिलोम विवाह उच्च जाति की नारी निम्न जाति का पुरुष। अब आ जाओ, ब्रह्म विवाह बोला जाता था जब समान वर्ण या अपनी ही जाति के विवाह, अपनी जाति के लड़के से या लड़की से विवाह करना। दैव विवाह बोला जाता था, बोला जाता था पुरोहित मतलब राजा या पारश्रमिक में मिले कन्या के साथ विवाह करना। आश्रम विवाह बोला जाता था कन्या मूल्य के रूप में एक जोड़ी गाय और बैल चुकाकर विवाह कर देते थे। और प्रजापत्य विवाह बोला जाता था बिना दहेज का विवाह। ये चारों विवाह याद रखिएगा। नेक्स्ट और भी हैं, गंधर्व विवाह। गंधर्व आपने पढ़ा होगा, गंधर्व जैसे पांडवों का हुआ था तो प्रेम विवाह बोला जाता था। और यहाँ पे गंधर्व विवाह मतलब जो भी अगर कोई नारी किसी पुरुष से करती है या पुरुष किसी नारी से प्रेम विवाह करता है तो उसको गंधर्व विवाह बोला जाता था। आशुर विवाह तो ये कन्या को खरीद लेते थे पहले और फिर उनकी शादी की जाती थी। राक्षस विवाह पराजित, जो राजा हार जाता था उसकी कन्या को उठा लेते थे या अपहरण की हुई कन्या के साथ विवाह, ये राक्षस विवाह बोला गया है। पैशाच विवाह होता है सोई हुई अवस्था में कन्या को गुमराह कर देना, मतलब बेहोशी की हालत में और मानसिक रूप से जो अस्वस्थ होती है उसको गुमराह करके, मतलब बहला फुसला के जो विवाह किया जाता है, यही विवाह हो रहा है आजकल तो हमारे यहाँ पे, ठीक है। तो ये देख लीजिए आप, क्योंकि देखो ये विवाह के ऊपर तो भैया मारकाट है और खरीद कर भी करते हैं बहुत सारे, यही विवाह रह गए हैं अब। नेक्स्ट आगे चलो, तीन ऋण में शामिल नहीं है। तीन ऋण में क्या नहीं है? देवों का ऋण है, पितृ का ऋण है, ऋषि का ऋण है, मातृ ऋण को नहीं रखा गया है। ऋग्वैदिक काल से संबंधित मृदभांड की संस्कृति कैसी है? तो देखो यहाँ पर ये चित्रित धूसर मृदभांड ये आपके हड़प्पा सिविलाइजेशन से है, और गैरुवर्णी मृदभांड संस्कृति ये आपके ऋग्वैदिक काल से, ऑप्शन नंबर ए। उत्तर उत्तर Vedic Kal से संबंधित मृदभांड संस्कृति, देखो ऊपर देखो ऋग्वैदिक काल में हमारी गैरुवर्णी है और उत्तर Vedic Kal में आ जाएंगे चित्रित धूसर मृदभांड। हरियाणा प्रांत में चित्रित धूसर मृदभांड कहाँ से मिले हैं? ये मिले हैं भैया हमें भगवानपुर से, ठीक है। प्राचीनतम विवाह संस्कार का वर्णन करने वाला विवाह सूक्त किसमें पाया गया है? प्राचीनतम विवाह के बारे में तो ये ऋग्वेद में पाया गया है। ऋग्वेद में अघन्य, वध के योग्य नहीं, मतलब काटा नहीं जाना चाहिए गाय को, उसका मांस नहीं बनाना चाहिए, ये गाय के बारे में बोला है। और मैं आपको बता दूं कि जो ये मुस्लिम लोगों की कुरान होती है ना, कुरान शरीफ, उसमें गाय को ये बोला गया है कि खाने योग्य पशु। तो देख लीजिए हमारा ऋग्वेद ज़्यादा पुराना है या उनकी कुरान, ठीक है भाई। तो यहाँ पे गाय को अघन्य माना गया है। नेक्स्ट है 98 नंबर, संग्रहित। संग्रहित कहते थे जो कोष को इकट्ठा करता था, सॉरी जो कोष की रखवाली, कोष का अध्यक्ष होता था। भागदूत जो कर को इकट्ठा करता था। क्षत्रिय पासे के खेल में राजा के सहायक, क्षत्रिय तो नहीं है यहाँ पर, छता या छत्री है, तो ये है हमारा पासे के खेल में जो वो राजा लोग खेलते थे ना, उसमें राजा का हेल्पर बनता था। और अक्षवाप है हमारा राज प्रसाद का सक्षक या प्रतिहारी। एक सेकंड, ये गलत हो गया, क्षत्रिय आएगा हमारा प्रतिहारी, राजप्रसाद का सक्षक, और अक्षवाप आएगा हमारा राजा का सहायक। तो ये दोनों ऐसे हैं। ऋत, जिसे प्राकृतिक संतुलन स्थापित करने के कारण वैदिक देवता को ऋतस्य गोपी कहा गया है, ये कहा गया है वरुण को। और 250 बार जिक्र किसका है? इंद्र का। निम्न में से कौन मूलतः जल या समुद्र का देवता था? तो ये है हमारे वरुण। आगे, तीन कर्म या पंगों में तीन लोक को माप लेने के कारण उपक्रम किसके का, उपक्रम कहा गया है? तीनों लोकों को माप लिया था विष्णु ने। नेक्स्ट है आपका मिलान करना है भाई। पूषण विवाह कैसा था? विवाह का देवता पूषण को बोला जाता था। रुद्र हमारे पशुओं के देवता को, धोस हमारे जगत के पिता को, और अदिति हमारी देवों की जो महान माता होती थी उनको। देख लीजिएगा। मनुस्मृति मुख्यतः संबंधित है, मनुस्मृति है हमारी समाज व्यवस्था से, कानून अर्थशास्त्र से नहीं है, ये इसने समाज के बारे में बात की है, समाज व्यवस्था से। गायत्री मंत्र की रचना किसने की? ये की हमारे विश्वामित्र, ऑप्शन नंबर बी।
अवेस्ता और ऋग्वेद में समानता है। अवेस्ता किस क्षेत्र से है? मतलब ऋग्वेद काल, ऋग्वेद वेद और अवेस्ता ये दोनों समान है, सिमिलर हैं, तो ये हमें ईरान से संबंधित है अवेस्ता। 106 नंबर क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी एक ऋग्वैदिक आर्यों की लाक्षणिक विशेषता नहीं है? वो अश्वरथ और कांसों से परिचित थे, बिल्कुल। अभी हमें, हम पढ़ के आए थे ना, लोहागिरी नहीं करते थे, गौ से भी परिचित थे, गाय से, संपत्ति का सर्वाधिक महत्वपूर्ण रूप थी ये, और तांबे के बारे में पता था, आधुनिक हल फाल के उपयोग से भी परिचित थे, लेकिन लोहे से परिचित नहीं थे अभी तक। ऋग्वैदिक आर्य पूछा है। ऋग्वेद में निम्न का किन नदियों का उल्लेख अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक है? तो यहाँ पर जो कुबा और क्रमु नदी है ये अफगानिस्तान के साथ आर्यों के संबंध का सूचक दर्शाती है ऋग्वैदिक काल के। धर्म और ऋत भारत की प्राचीन वैदिक संस्कृति के एक केंद्रीय विचार को चित्रित करते हैं। ये क्या है? धर्म और ऋत। धर्म व्यक्ति के दायित्व स्वयं तथा दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्यों की संकल्पना थी। और ऋत क्या होता था? ऋत होता था नैतिक विधान, जो कि सृष्टि और उसमें अंतर्निहित सारे तत्वों के क्रियाकलाप को संचालित करता था। तो याद रखिए, धर्म होता था दायित्व और दूसरों के प्रति व्यक्तिगत कर्तव्य, ऋत होता था हमारा नैतिक विधान। एक और दो दोनों सी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट हो जाएगा जी। आगे चलिए, आर्यों के आकर्टिक होम सिद्धांत का पक्ष किसने लिया? तो ये लिया था बीजी तिलक ने। नेक्स्ट, कुबा को अभी क्या बोला जाता है, आधुनिक नाम क्या है? गंडक नदी के बारे में ये, और कुबा और कुरु हमारी अफगानिस्तान से रिलेटेड है। कुबा को गंडक, पुरुषणी को काबुल, और सदानीरा को रावी, और शतुद्री को सतलज। तो ये याद रखिएगा, ये आपके मिलान ऐसे होंगे। आगे चलते हैं, 111 नंबर क्वेश्चन है, ऋग्वेद में कितने सूक्त हैं? ऋग्वेद में है आपके 1028 और 10 है मंडल। पूर्व वैदिक आर्यों का धर्म क्या था? प्रकृति की पूजा करते थे और यज्ञ करते थे। पतंजलि कौन था? पतंजलि हमारे पाणिनि के संस्कृत व्याकरण अष्टाध्यायी क्या है, एक सेकंड, अष्टाध्यायी का एक टीकाकार था, अष्टाध्यायी की रचना की थी पाणिनि ने। शतपथ ब्राह्मण से संबंधित राजा विदेह माधव से संबंधित ऋषि कौन थे? ऋषि गौतम रहगुण। 114 क्वेश्चन है आपके टोटल इस चैप्टर से। मैं यहाँ पे आप आंसर की का स्क्रीनशॉट ले सकते हो। और कल हम करेंगे महाजनपद काल। ऐसे करके मैं आपको पूरी लूसेंट करा दूंगी जिसमें हम सारे टॉपिक कवर कर लेंगे। इससे अलग आपको जीके जीएस पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और बाकी जो है करंट वगैरह वो आप करते रहिए अगर करंट भी आएगा। और लेकिन अगर पेपर में करंट की वेटेज ही एक दो नंबर की है, दो तीन नंबर की है, तो आप रोज़ करंट मत करिएगा, उससे बहुत टाइम निकल आ, मतलब टाइम मैं ये वेस्ट तो नहीं कहूँगी, लेकिन आप एक से डेढ़ घंटा रोज़ कहीं और वहाँ पे दोगे तो वो अच्छी से तैयार हो जाएगी। अगर आपके पेपर में दो से तीन नंबर का आता है, अगर वेटेज ज़्यादा है करंट की तो डेली करिए। तो ये था हमारा सेकंड चैप्टर, और आपको वीडियो कैसी लगी है बताइएगा प्लीज़, और कमेंट करिएगा। और मैं ये सीरीज़ मतलब चैप्टर वाइज करा रही हूँ, तो आपको कैसे लगी है ज़रूर बताइएगा। Thank you so much.